हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? हम पढ़ रहे थे हिंदी व्याकरण क्लास थर्ड का। सो, हमने सेवन चैप्टर तक कर लिया है और आज हम पढ़ेंगे chapter number eight. Chapter number eight में कुछ पढ़ने जैसा नहीं है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जैसे कि इसमें आपको दिख भी रहा होगा, इसमें लिखा है मेरा परिचय, मतलब माई इंट्रोडक्शन। सो नीचे दी गई जानकारी अगले पृष्ठ पर दिए गए प्रत्येक वर्ग में लिखिए। जैसे कि लिखा है ना, पहले वर्ग में अपना चित्र लगाइए। सो ये जो पहला वर्ग है ना, यहाँ पे आपको अपना चित्र लगाना है, ओके। और फिर दिया है दूसरे वर्ग में अपना नाम लिखिए। ऐसे ही हमें कर लेना है, दूसरे वर्ग में नाम नाम लिख लेना है। और फिर दिया है, हम ये सारा एक एक लाइन पढ़ेंगे। और ये जो हमारा बॉक्स दिया हुआ है ना, इस बॉक्सेस में बॉक्सेस में इसको भरेंगे। तो तीसरे वर्ग में हमें क्या करना है, तो तीसरे वर्ग में अपने माता पिता का नाम लिखना है। और हाँ, नाम लिखने से पहले हमें उनके आगे श्री या श्रीमती अवश्य लिखना है। श्री या श्रीमती हम अपने से बड़ों बड़ों के नाम के आगे लगाते हैं, ये रिस्पेक्ट देने के लिए होता है, ठीक है। चौथे वर्ग में अपने भाई बहन का नाम लिखना है। और यदि आपके भाई बहन नहीं हैं तो आप वहाँ पे क्या लिख सकते हैं, इकलौती लिख सकते हैं। वहीं पांचवें वर्ग की बात करें तो पांचवें वर्ग में उस व्यक्ति का नाम लिखिए जिसके समान आप बनना चाहते हो, मतलब कि आपका आइडियल कौन है, आप किसको अपना आइडियल मानते हो। जैसे कि कुछ बच्चे होते हैं ना, उन्हें क्रिकेट का बहुत ही इंटरेस्ट होता है, सो उनके आइडियल कौन होते हैं, या तो महेंद्र सिंह धोनी होते हैं, विराट कोहली होते हैं। वैसे ही आप जिसे अपना आइडियल मानते हो आप उसके नाम लिखो। छठे वर्ग में कक्षा तथा अपने स्कूल का नाम लिखना है। जैसे कि आप क्लास थर्ड में हो तो आपको अपने कक्षा का नाम लिखना है और आप आप कौन से स्कूल में पढ़ते हो, आपके स्कूल का नाम क्या है, आपको वो लिखना है। सातवें वर्ग में अपने स्कूल के बारे में एक वाक्य लिखनी है, मतलब कि आपको जिस स्कूल में आप पढ़ते हो उसके बारे में एक वाक्य लिखना है। आठवें वर्ग में अपना प्रिय भोजन लिखिए, आपको खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है आपको वो लिखना है। नौवें वर्ग में अपनी रुचि लिखिए, आपको ऐसा कौन सा काम है जो करने में बहुत ही मज़ा आता है। जैसे कि कुछ लोग को पेंटिंग करने में बहुत मज़ा आता है, वो उनका शौक़ होता है और उन्हें बहुत अच्छा लगता है। कुछ लोग को डांस करना अच्छा लगता है, कुछ लोग को गाना गाना अच्छा लगता है, तो आपको अपनी रुचि लिखनी है। दसवें वर्ग में अपनी एक विशेषता लिखनी है, मतलब कि देखिए हर व्यक्ति के अंदर अपना एक कोई ना कोई क्वालिटी ज़रूर होता है, सो आपको अपनी वो क्वालिटी को पहचानना है और अपनी उस क्वालिटी को अपने दसवें वर्ग में लिखना है। ग्यारहवें वर्ग में अपना प्रिय रंग लिखना है, आप कौन सा कलर बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, जैसे ब्लू, रेड, वाइट, ग्रीन, बहुत सारे कलर हैं तो आपको कौन सा कलर पसंद है वो लिखना है। बारहवें वर्ग में अपना पूरा पता लिखना है, मतलब आपको अपना पूरा एड्रेस लिखना है। तेरहवें वर्ग में अपनी एक ऐसी आदत के बारे में लिखिए जिसे आप छोड़ना चाहते हो। जैसे कि आजकल के बच्चों को तो सबसे पहले मोबाइल छोड़ देना चाहिए, तो मैं तो यही कहूँगी कि आप सबसे बुरी आदत अपनी यही लिखो कि आपको मोबाइल नहीं देखना है और आप इसे छोड़ना चाहते हो। तो कोई बात नहीं, लोगों के इससे भी बुरे बुरे आदत होती है। सो आपकी जो भी बुरी आदत है और आप उसे छोड़ना चाहते हो, सो आप उसके बारे में लिखो। चौदहवें वर्ग में लिखिए कि ये अभ्यास करना आपको कैसा लगा और एक वाक्य में लिखिए। मतलब ये जो माई इंट्रोडक्शन करके था चैप्टर, तो इसका जो सबसे लास्ट है मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये सारे अलग अलग बॉक्सेस दिए हुए हैं ना, इसमें अपना फ़ोटो लिखना है, फ़ोटो लगाना है, इसमें माता पिता का ऐसे ऐसे करके जो शब्द हैं सारे हैं ना। सो इसमें जो सबसे लास्ट है ना ये फोर्टीन नंबर वाला, इसमें आपको ये जो पूरा इंट्रोडक्शन आपने लिखा है उसके बारे में आपको क्या लगा वो लिखना है। सो बच्चों, I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर में।